दो हज़ार सोलह में पश्चिम बंगाल स्कूल सर्विस बोर्ड ने युवाओं के लिए भर्ती निकाली। स्कूल के लिए टीचर की ज़रूरत थी और भी कई सी और बी ग्रुप के लिए बड़ी संख्या में भर्ती आई थी। युवाओं में बड़ा जोश था, हर कोई सरकारी नौकरी चाहता था। एक लड़की थी बबीता सरकार, वो चाहती थी कि किसी भी तरह से मेहनत कितनी भी कर रही जाए लेकिन सरकारी शिक्षक ज़रूर बन जाए, और उसने इतनी मेहनत की कि वो टॉप ट्वेंटी में आई। दो हज़ार सोलह में ये भर्ती निकली थी, दो हज़ार सत्रह में इसका परिणाम आया तो बबीता सरकार थी वो टॉप ट्वेंटी में थी, लेकिन बोर्ड ने इस लिस्ट को भंग कर दिया और दोबारा से एक नई लिस्ट बनाई, लेकिन इस लिस्ट में बबीता सरकार बाहर थी। वो टॉपर की लिस्ट तो छोड़िए, वो सिलेक्टेड स्टूडेंट में ही नहीं थी, वो वेटिंग में चली गई। और इसमें एक लड़की का नाम आया जिसका नाम अंकिता अधिकारी थी। अंकिता अधिकारी वो थी जो इस समय में पश्चिम बंगाल सरकार में शिक्षा राज्य मंत्री है, परेश चंद्र अधिकारी, उनकी बेटी। यानी वो टॉपर बन गई और ये लड़की जो टॉपर थी वो बाहर हो गई। इसके बाद ये मामला कोर्ट में गया। कोर्ट में पता लगा कि मंत्री जी ने अपने प्रभाव की वजह से अपनी बेटी को शिक्षिका बना दिया है। कोर्ट ने इस लड़की को बर्खास्त कर दिया, अंकिता को, और इससे कहा कि जितने पैसे अब तक तुमने तनख्वाह के रूप में लिए वो जमा करो। अब ये मामला कोर्ट में जा चुका था। कोर्ट ने इसके लिए एक जांच समिति बना दी। जांच समिति ने अपनी जो रिपोर्ट पाई उसमें कई लोगों को दोषी पाया गया, कई अधिकारी, जो एक वर्तमान में जो इस पश्चिम बंगाल शिक्षक बोर्ड का अध्यक्ष था कल्याणमय गोंगली, उसके खिलाफ रिकमेंडेशन की, और चार अधिकारी माणिक भट्टाचार्य, आलोक कुमार सरकार, तमाम लोगों के खिलाफ रिकमेंडेशन की कि इनके खिलाफ केस चलना चाहिए। जब समिति की रिपोर्ट के बाद कोर्ट ने समझा कि ये तो बड़े स्तर पर भ्रष्टाचार हुआ, तो कोर्ट ने फिर इसकी सी बी आई जांच रिकमेंड कर दी। अब इसकी सी बी आई जांच हो रही है, लेकिन सी बी आई जांच के साथ साथ जो कई तथ्य सामने आए उसमें मनी लॉन्ड्रिंग का भी केस सामने आया। जब मनी लॉन्ड्रिंग का सामने आया तो ई डी इस केस में जुट गई, और वो ई डी थी जिसने कल पश्चिम बंगाल के कद्दावर नेता पार्थ चटर्जी के यहाँ पर छापेमारी की। पार्थ चटर्जी कोई छोटा मोटा नेता नहीं है, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta banarji के बेहद ही करीब है और टी एम सी के महासचिव रहे हैं। दो हज़ार एक में पहली बार विधायक चुने थे, यानी लगातार पांच बार वो विधायक चुने गए हैं। दो हज़ार चौदह से लेकर इक्कीस तक शिक्षा मंत्री रहे, अब उद्योग और वाणिज्यिक मंत्री है। बड़ा कद है और टी एम सी के वफादार रहे हैं। और जब ई डी ने पार्थ चटर्जी की नज़दीकी ArpitaMukherjee के यहाँ पर छापा मारा तो ई डी भी दंग रह गई। इतनी बड़ी तादाद में कैश था कि जब उसे खोला तो दो हज़ार और पाँच सौ के नोटों का पहाड़ बन गया, जिसको गिनना किसी के बस की बात नहीं थी। तुरंत ही मशीनें मंगाई, लेकिन मशीन भी गिनने में कई घंटे और कई दिन लगने की उम्मीद है। इतनी बड़ी तादाद में कैश मिला। दरअसल अर्पिता पार्थ के बहुत ही नज़दीक है। कोलकाता की जो दुर्गा समिति है उसमें ये पार्थ के साथ काम करती है और उनके साथ राजनीतिक रूप से बहुत ही सक्रिय है। दरअसल अर्पिता बंगाली फिल्मों में, उड़िया फिल्मों में, तमिल फिल्मों में एक्ट्रेस रह चुकी है। कई इंडस्ट्रीज़ में इसने काम किया है और राजनीतिक रूप से भी सक्रिय है और पार्थ के नज़दीक है, इसलिए उनके घर पर छापेमारी हुई थी। और इससे पहले पार्थ से लगातार ई डी ने छब्बीस घंटे पूछताछ की थी। पार्थ के कई नज़दीकी थी, उनके ऊपर टारगेट बना रखा है, उनके ऊपर भी कार्रवाई हुई है। पार्थ को हिरासत में ले लिया गया है, गिरफ्तार कर लिया है और अर्पिता भी ई डी की हिरासत में है। यानी दोनों को, पार्थ को गिरफ्तार कर लिया है और इसको हिरासत में है। ये भी जल्दी गिरफ्तार होगी ऐसी उम्मीद करते हैं। लेकिन इस पूरे मामले में जो बात निकल कर सामने आई है कि शिक्षा विभाग में जो बड़ी तादाद में घोटाले हुए थे, जो मेहनती स्टूडेंट थे वो किस तरह से भर्ती लिस्ट से बाहर हो गए और किस तरह से सेटिंग वाले लोग जिन्होंने पैसे लिए थे वो कैसे अंदर आ गए, ये बात इससे प्रूव हो जाती है कि किस तरह से अर्पिता के घर से करोड़ों रुपए का जो कैश मिला है, कैश के साथ साथ बीस मोबाइल भी मिले हैं। अब ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो बीस मोबाइल किसके थे। सोना मिला है, ज्वेलरीज मिली और भी कई डॉक्यूमेंट्स मिले हैं, लेकिन बीस करोड़ तो कैश मिले हैं जो दो हज़ार के और पाँच सौ के रूप में, पहाड़ के रूप में सामने आया। लेकिन ये अपने आप में प्रूव हो गया, जिस तरह से हाई कोर्ट ने अपनी फाइंडिंग में कहा था कि इसकी सी बी आई जांच होनी चाहिए, इसमें कई लोगों ने ज़बरदस्त स्तर पर भ्रष्टाचार किया है। दोस्तों, ये मामला अक्सर देखने को आता है, राज्य सरकारों में ऐसा होता है अक्सर। कई राज्य सरकारों के ऐसे केस आए हैं कि जहां मेहनती स्टूडेंट बाहर हो गए और पैसों के बल पर लोग नौकरी कर रहे हैं। जब मंत्री है उसने अपनी बेटी को शिक्षिका बना दिया, उसका दिल नहीं पसीजा कि वो लोग जो सालों से मेहनत कर रहे हैं, रात भर जाग कर जो मेहनत कर रहे हैं, उनको आपने लिस्ट से बाहर कर दिया। लेकिन सच्चाई ज़रूर सामने आती है और इस पूरे मामले में जिस तरह से सच्चाई आई उससे पूरी पश्चिम बंगाल सरकार भी हिल रही है। हालांकि बंगाल की सरकार का कहना है कि हमें इस मामले से कोई लेना देना नहीं है, जांच होती रही, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं। लेकिन अब ये देखना होगा कि ये लेना देना कहाँ तक जाता है, क्योंकि जिस तरह से मंत्री के सहयोगी के यहाँ से बीस करोड़ रुपए मिले हैं, शिक्षा मंत्री की बेटी का नाम लिस्ट में आया है और कई चीज़ें सामने आ रही है, तो इस जांच का दायरा बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, जिसमें कई बड़े खुलासे होने वाले हैं। आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं ज़रूर कमेंट करना, साथ ही इस खबर को शेयर भी करना ताकि ये उन लोगों तक पहुंचे जो शिक्षार्थी भी है, परीक्षार्थी भी है और जो सरकार के उन पदों पर बैठे हैं जो भ्रष्टाचार करते हैं। यानी तमाम लोगों तक जागरूकता की ये खबर पहुंचनी चाहिए। नमस्कार।